तो ये क्वेश्चन नंबर थर्ड कहता है can two numbers have 16 as HCF and 380 as LCM. क्या दो नंबर्स ऐसे हो सकते हैं जिसका एच सी एफ 16 हो और एल सी एम 380 हो? ये हम लोगों से क्वेश्चन कहता है। और फिर कहता है गिव रीजंस। तो यहाँ पे ऐसा कोई भी दो नंबर नहीं होगा जिसका एच सी एफ 16 हो और एल सी एम 380 हो। इसके पीछे रीज़न ये है कि जो एल सी एम होता है ना, वो क्या होता है, एच सी एफ का मल्टीपल होता है, या आप यूँ कहिए कि जो एच सी एफ होता है वो फैक्टर होता है किसका, एल सी एम का। इट मीन्स ये हुआ कि अगर एच सी एफ से हम डिवाइड करें 380 को तो ये हमारा क्या होगा ना, पूरा पूरा डिवाइड हो जाना चाहिए, तभी हमारा एल ये हमारा हो सकता है। अगर ये डिवाइड नहीं होता है तो नहीं होगा। तो आइए हम चेक करते हैं क्या ये डिवाइड होगा। तो हम लोग यहाँ पे नोट कर लेते हैं, एच सी एफ 16 दिया हुआ है, एल सी एम 380 दिया हुआ है। हम यहाँ पे चेक करते हैं क्या ये डिवाइड होता है। तो हमारे पास एल सी एम है और इसको हम डिवाइड करेंगे एच सी एफ से, देखते हैं क्या आता है। ये हमारे पास हो गया 380 और हम यहाँ पे 16 से डिवाइड करते हैं। अगर ये एग्जैक्टली डिवाइड हो जाता है, यानी कि कोई रिमाइंडर नहीं देगा, तो ये हमारा बिल्कुल हो जाएगा। अदरवाइज़ नहीं, अगर ये रिमाइंडर दे दिया तो ये हमारा आ, जो नंबर है वो नंबर नहीं हो सकता है। तो आइए हम डिवाइड करते हैं। तो यहाँ हमारे पास है 380, हम डिवाइड कर रहे हैं 16 से, तो ये 2 टाइम्स में जाएगा, तो हमको क्या मिल गया यहाँ पे 32। माइनस कर लेते हैं तो यहाँ पे वो क्या मिलता है 6, और यहाँ देखिए यहाँ पे ये तो कैंसिल हो गया, तो अगला हम 0 को ले लेंगे। अब देखिए 16 का आप टेबल पढ़ लीजिए, तो ये 3 टाइम्स हो जाएगा। ओके, तो हमको यहाँ पे क्या मिलता है 48। अब देखिए यहाँ पे हमको क्या मिल गया 12, 12 आ गया, आगे डिवीजन जाएगा नहीं जाएगा, तो ये क्या हो गया, ये आपका रिमाइंडर हो गया। ओके, तो रिमाइंडर आपको मिल गया। इट मीन्स ये आपका एग्जैक्टली डिवाइड नहीं हो रहा है। तो जब एग्जैक्टली डिवाइड नहीं हो रहा है तो ये इसका फैक्टर नहीं हुआ। तो यहाँ पे हम जो रिप्रेजेंटेशन करते हैं वो कुछ इस तरह से हम कर लेते हैं। ये देखिए हमारा क्या है ना, रिमाइंडर क्या आ गया 12, तो 12 को हम ऊपर नोट करेंगे। डिवाइड किससे किए थे, 16 से। ओके, कितना टाइम्स में चला, 23 टाइम्स में चला। तो ये एग्जैक्टली डिविजिबल नहीं है, इसलिए ये हमारा नंबर नहीं हो सकता है। तो हम लोग यहाँ पे नोट करेंगे, here 16 is not a factor of 380। Okay, ये 16 से कम्प्लीटली डिवाइड नहीं हुआ, एग्जैक्टली डिवीजन डिवाइड नहीं हुआ, रिमाइंडर दे दिया। तो 16 is not a factor of 380, that is H C F is not a factor of L C M. ये जो एच सी एफ है हमारा वो एल सी एम का फैक्टर नहीं है। अब जब ये फैक्टर नहीं है इसलिए हमारा ऐसा दो नंबर नहीं हो सकता है जिसका एच सी एफ 16 हो और एल सी एम 380 हो। तो हम लोग यहाँ पे नोट कर देंगे So two numbers can not have H C F as H C F equal to 16 and L C M is equal to 380 और ये हमारा फाइनल आंसर हो जाता है। ओके, जो अगला क्वेश्चन नंबर 4 है, यहाँ पे हम लोगों से कहा गया है the H C F of two numbers is 16 and product of numbers is 3072, find their L C M. तो यहाँ पे हम लोग प्रॉपर्टी यूज करेंगे। हम लोग यहाँ पे नोट करेंगे given that H C F is equal to 16 ये दे दिया है and product of numbers, product of numbers क्या है 3072 और प्रॉपर्टी क्या होता है हम लोग जानते हैं, प्रॉपर्टी होता है H C F into L C M is equal to product of numbers. तो यहाँ पे देखिए एच सी एफ हमको कितना दिया हुआ है 16, एल सी एम दिया हुआ नहीं है, एल सी एम को एल सी एम रहने दीजिए। प्रोडक्ट ऑफ नंबर्स क्या है, यह है 3072। तो यहाँ से हमको क्या मिल जाता है एल सी एम। देखिए एल सी एम ये 16 को राइट साइड लीजिए तो ये डिवाइड में हो जाएगा आपका, ये देखिए ये आपका क्या हो गया ना, डिवाइड में हो गया। आप 16 से ये डिवाइड कीजिए तो आपको क्या मिलता है आप बता दीजिए। तो यहाँ पर डिवाइड करने से हम लोगों को मिल जाता है 192 और ये हम लोगों का आंसर हो जाता है। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5 है, यहाँ पे हम लोगों से कहा गया है LCM and HCF of two numbers are 180 and 6 respectively. It means LCM हमको दे दिया है 180 एंड एचसीएफ दे दिया है 6। क्या कहता है, if one of the number is 30, उसमें से एक नंबर क्या है 30, फाइंड दी अदर, तो दूसरा नंबर क्या होगा ये हम लोगों को निकालना है। हम लोग सिंपली यहाँ पे लिखेंगे we have product of numbers is equal to H C F into L C M, ये होता है हम लोग जानते हैं। अब यहाँ पे इम्प्लाइज करेंगे प्रोडक्ट ऑफ नंबर्स, तो यहाँ पे फर्स्ट नंबर हमको दिया हुआ है 30 और सेकंड नंबर हमको पता नहीं है, तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं सेकंड नंबर। ओके, और ये देखिए एच सी एफ हमारे पास कितना है 6 और एल सी एम कितना है 180, तो यहाँ से हमको क्या मिल जाता है, ये देखिए सेकेंड नंबर हमको यहाँ से मिल जाएगा। तो सेकेंड नंबर हमारा क्या आ जाता है सिक्स इंटू वन एट्टी, ये 30 को हम राइट साइड लेंगे तो ये हमारा डिवाइड में आ जाएगा। ओके, और आप यहाँ पे कैंसिल आउट कर लीजिए, तो 0 से 0 कैंसिल हो जाता है और 3 से आप 6 को कैंसिल कर लिए तो 2 और 2 और 18 को आप मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा 36। तो हमारा आंसर क्या आ जाता है 36। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6 में कहा गया है LCM of two numbers 160 and 352 is 1760, find their HCF. हमको एलसीएम दे दिया हुआ है, ओके, ये हमारा एलसीएम दे दिया है, ठीक है, ये हमारा एलसीएम है। हमको क्या निकालना है, एचसीएफ निकालना है और ये दोनों नंबर्स हमारे दिए हुए हैं।
तो हम लोग सिंपली यहाँ पे नोट करेंगे we know that H C F into L C M is equal to product of numbers. तो एच सी एफ तुमको निकालना है तो एच सी एफ को आप रहने दीजिए और एल सी एम का वैल्यू आप पुट कर लीजिए। एल सी एम का वैल्यू है one seven six zero. Product of two numbers mean दोनों नंबर का मल्टीप्लीकेशन करना है आपको। प्रोडक्ट मतलब क्या होता है, मल्टीप्लीकेशन। तो वन सिक्सटी लिए और ये क्या लिए आप, थ्री फिफ्टी टू लिए। अब देखिए आपको यहाँ से एच सी एफ मिल जाएगा, तो H C F is equal to क्या आ जाएगा, one sixty into three fifty two, और ये जो नंबर है one thousand seven hundred and sixty, इसको आप राइट साइड लीजिए तो ये डिवाइड में आ जाएगा। क्यों? क्योंकि इधर ये मल्टीप्लीकेशन में है, ठीक है। तो डिवाइड में आ गया, आप इसको डिवाइड कर लीजिए तो जीरो से जीरो पहले कैंसिल कर लीजिए, सिक्सटीन का टेबल वन टाइम लीजिए तो सिक्सटीन यहाँ फिर वन बच गया, तो फिर से ये वन टाइम में चला जाएगा, यानी ये आपका इलेवन टाइम्स में कैंसिल हो जाता है। आप इलेवन से आप यहाँ पे कैंसिल करिए तो देखिए इलेवन, अ, थ्री जा क्या हो गया ना, थर्टी थ्री, यहाँ पे टू बच रहा है ट्वेंटी टू, इलेवन टू जा क्या हो गया ना, ट्वेंटी टू, तो ये आपका कैंसिल हो जाता है और आपका आंसर क्या आ जाता है, आपका आंसर यहाँ पे आ जाता है थर्टी टू। ओके, तो थर्टी टू हमारा आंसर हो गया, एच सी एफ निकल गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन हमारे पास आ जाता है ट्रू फॉल्स। कौन कौन से स्टेटमेंट ट्रू हैं, कौन कौन से फॉल्स है, इसकी हम बात करते हैं। तो पहले हमारे पास कहता है LCM of two numbers is a factor of their HCF. ये फॉल्स है, ये जस्ट उल्टा लिखा हुआ है। अगर यहाँ पे लिखा हुआ था एच सी एफ और यहाँ पे लिखा होता एल सी एम तो ये ट्रू हो जाता, यानी कि जो एच सी एफ हुआ करता है वो फैक्टर हुआ करता है एल सी एम का। ओके, यानी एल एच सी एफ आपका छोटा नंबर होगा और एल सी एम आपका बड़ा नंबर होगा। एच सी एफ से आप डिवाइड करेंगे तो आपका एल सी एम डिवाइड हो जाएगा एग्जैक्टली। जस्ट ये रिवर्स लिखा हुआ है इसलिए ये स्टेटमेंट आपका फॉल्स हो गया। जैसे आप एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे ले सकते हैं, मान लीजिए कि हमारे पास four and six two numbers हैं। अगर हम इसका एच सी एफ निकालते हैं तो इसका एच सी एफ आता है टू, ठीक है। लेकिन जब इसका हम एल सी एम निकालते हैं तो एल सी एम हमारा क्या आ जाता है, एल सी एम आ जाता है ट्वेल्व। तो आप देखिए क्या कहता है, LCM of two numbers is a factor of their HCF. नहीं, एच सी एफ जो होता है वो एल सी एम का फैक्टर होता है। ओके, ये देखिए एच सी एफ से आपका एल सी एम डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पे स्टेटमेंट को चेंज कर देने से ये ट्रू हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे जो कहा है उसके अकॉर्डिंग ये फॉल्स हो जाएगा। सेकेंड नंबर हमारे पास है product of three numbers is equal to the product of their HCF and LCM. नहीं, ये फॉल्स होगा। क्यों फॉल्स होगा? तो हम लोग जानते हैं प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स हुआ करता है, यहाँ थ्री नंबर्स के जगह क्या होता है, टू नंबर्स, है ना। हम लोग अभी जो worksheet बनाए उसमें हम लोगों ने देख लिया product of two numbers is equal to the product of their HCF and LCM. तो ये फॉल्स हो गया, यहाँ पे चेंज कर देने से ये ट्रू हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, आ, हमारे पास है HCF of given numbers is always a factor of LCM. Yes, ये हमारा ट्रू है। जो अभी हम यहाँ पे बात कर रहे थे एक नंबर पे, ए नंबर पे वो स्टेटमेंट यहाँ पे रिवर्स करके दिया हुआ है, आप देख लीजिए। तो ये क्या हो जाएगा आपका ट्रू हो जाएगा, ठीक है। दूसरा, LCM of given numbers can not be smaller than the numbers. Yes, this one is also true. जैसे देखिए हम अभी 4 और 6 का एचसीएफ निकाले और एलसीएम निकाले, तो एचसीएफ क्या आया, ये दोनों नंबर से छोटा आया या तो इसके बराबर आ सकता है, और यहाँ पे जो एलसीएम है वो इन दोनों से बड़ा आएगा या तो फिर इसके बराबर आएगा। तो ये स्टेटमेंट हमारा ट्रू हो जाता है। ओके, आप यहाँ पे शॉर्ट में लर्न कर सकते हैं कि ये जो आपका एचसीएफ होता है ये आपका या तो छोटा होगा या इक्वल होगा, किससे, जो नंबर्स दिए हुए हैं उससे। ओके, लेकिन जब एलसीएम की बात करते हैं तो एलसीएम हमेशा बड़ा होता है या तो फिर उसके इक्वल होता है, किसका, जो नंबर्स दिए हुए हैं उसका। ये आप लर्न कीजिए। ये जो सिंबल दिए हैं ये हमारा क्या हुआ, ये हमारा दिखा रहा है ग्रेटर देन और नीचे एक बार दिया हुआ ये बता रहा है इक्वल टू, तो ये greater than and equal to का सिंबल हो गया। Okay, greater than and equal to ये दोनों बता रहा है हमको। और यहाँ जो हमने सिंबल दिया है ये सिंबल हमको क्या बता रहा है, ये जो सिंबल हमको बताता है less than and equal to, यानी less than and equal to ये हमको बताता है, ठीक है। तो जो एचसीएफ होता है वो नंबर्स, जो दो नंबर्स मिलेंगे उससे या तीन नंबर्स मिलेंगे उससे हमेशा छोटा होगा या तो फिर उससे बराबर होगा उसका। और ये तीसरा क्या है ना, ये उसका आ, जो एलसीएम है, एलसीएम हमेशा बड़ा होगा या तो फिर उससे छोटा होगा। यहाँ पे आप देख लीजिए एग्जाम्पल हमने अभी ले लिया था 4 और 6 के केस में, जो एचसीएफ है इन दोनों नंबर से छोटा है और जो एलसीएम है ये दोनों नंबर से बड़ा है, तो ये हर केस के लिए ट्रू होता है। लास्ट हम ई नंबर को यहाँ पे चेक करते हैं, कहता है LCM of co prime numbers, LCM of co prime numbers is equal to their product. Yes true. Co prime numbers क्या होते हैं ना, जिसका कोई कॉमन फैक्टर नहीं हो। एग्जाम्पल के लिए आप ले सकते हैं 3 एंड 4, 3 एंड 4, ये दोनों को प्राइम नंबर्स हैं। अब इसका आप एलसीएम निकालना चाहते हैं तो जस्ट आप क्या कर दीजिए, प्रोडक्ट कर दीजिए, तो ये 12 आपका एलसीएम आ गया। यानी वैसे नंबर्स जो सेम टेबल से डिवाइड नहीं होंगे, यानी सेम नंबर से डिवाइड नहीं होंगे, वो हमारा क्या कहलाता है, को प्राइम नंबर्स कहलाता है। आप और भी एग्जाम्पल्स ले सकते हैं, जैसे आप चाहे तो ले सकते हैं यहाँ पे 3 एंड 8 ले सकते हैं, थ्री एंड, अ, थ्री एंड आप ले सकते हैं 10 ले सकते हैं। इसके बारे में ना हमने फ-, फर्स्ट वीडियो लेसन में बताया हुआ है, आप वहां से जाके देख सकते हैं। ओके, तो ये सारे कोप्राइम नंबर्स हैं और इसका जब एच सी आपको एल सी एम निकालना हो तो आप क्या करेंगे, जस्ट इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पर हम लोग कंप्लीट कर लेते हैं worksheet 7 के सारे क्वेश्चंस को। So I hope this video lesson is helpful for you. So like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon to get the notification of upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.